Sandeep Reddy Vanga जो कि अर्जुन रेड्डी और उसी की रीमेक यानी कि कबीर सिंह जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी बनाने के बाद एक ऐसा डायरेक्टर बन चुका है जिसने आने वाली इंडिया की सबसे बड़ी फिल्मों को साइन कर डाला है, चाहे वो प्रभास के साथ हो या हो अल्लू अर्जुन के या हो रणबीर कपूर के साथ। अब इसकी आने वाली है पांच बड़ी फिल्में, जिन फिल्मों को जानने के लिए आपको हर बार की तरह एक छोटा सा एक काम करना होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा अगर आप चैनल पर नए आए तो। दोस्तों बात करेंगे Sandeep Reddy Vanga की फर्स्ट फिल्म जो होने वाली है animal. animal एक गैंगस्टर एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन दे रहे हैं Sandeep Reddy Vanga ही, जिसके लीड रोल में आपको रणबीर कपूर, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर, बॉबी देओल जैसे कलाकार नजर आने वाले हैं। जिस फिल्म की शूटिंग काफी बड़े लेवल पर की जा रही है, जो जल्दी कंप्लीट होने वाली है, क्योंकि इस फिल्म के हाल फिलहाल में पोस्टर रिलीज किए गए हैं, जहां पर आप रणबीर कपूर को देख सकते हो खून में लथपथ और हाथ में है कुल्हाड़ी, और साथ ही साथ कुछ वीडियो लीक हुई है जहां पर रणबीर कपूर का यह लुक हर किसी को पसंद आ रहा है, लंबे बाल वाला गैंगस्टर, जिसके अंदर आपको कहानी देखने को मिलने वाली है रणबीर कपूर जो कि अनिल कपूर का बेटा होता है और अपने पिता का बदला लेने वाला है और गैंगस्टर बनने वाला है काफी बड़ा, जिसका फेस ऑफ होगा बॉबी देओल से, यानी कि भाई फिल्म का विलन भी काफी बड़ा होने वाला। और ये फेस ऑफ देखने के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं। इस फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया Sandeep Reddy Vanga ने, जिसने इंटरव्यू में कहा है कि भाई आज से पहले आपने इतना धमाकेदार एक्शन लेवल नहीं देखा होगा, तो ये एक्शन लेवल हमें जल्द देखने को मिलने वाला है। जिस फिल्म को प्रोड्यूस किया है भूषण कुमार ने, यानी कि टी सीरीज के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया है, जिस फिल्म को पैन इंडिया यानी कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम में रिलीज किया जाएगा, जो आपको 11 अगस्त 2023 को देखने को मिलने वाली है सिनेमा घरों में। दोस्तों नेक्स्ट फिल्म होने वाली है स्पिरिट। स्पिरिट एक कॉप एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन Sandeep Reddy Vanga दे रहे हैं, जिसके लीड रोल में आपको प्रभास नजर आएंगे। और इस फिल्म के अंदर आपको प्रभास एक पुलिस वाले यानी कि कॉप के रोल में नजर आने वाले हैं, क्योंकि इससे पहले आपने साहो में भी कॉप के रोल में देखे होंगे, चाहे वो नाम के लिए कॉप का रोल था लेकिन जबरदस्त था। लेकिन ये फिल्म काफी बेहतरीन होने वाली है एक्शन के मामले में। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं इस फिल्म को भी काफी बड़े लेवल पर बनाया जाने वाला है, जिस फिल्म की शूटिंग जो कि animal को रिलीज होने के बाद ही स्टार्ट की जाने वाली है। और इस फिल्म को देखो पैन इंडिया नहीं पैन वर्ल्ड रिलीज किया जाएगा, तो ये फिल्म काफी बड़े लेवल पर बनेगी, वाकई में काफी बड़े लेवल पर, जिसका बजट है साढ़े तीन सौ करोड़। और इस फिल्म को भी जो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो भूषण कुमार कर रहे हैं, यानी कि टी सीरीज के बैनर तले इस फिल्म को बनाया जा रहा है। जो फिल्म मैं बता चुका हूं आपको पैन इंडिया नहीं पैन वर्ल्ड, यानी कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और इंग्लिश के साथ साथ जापानी, चाइनीज, कोरियन और भी कुछ भाषाओं में देखने को मिलने वाली है, जिसे रिलीज किया जाएगा 2024 के लास्ट या 2025 की शुरुआत में। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है AA23, जो कि एक एक्शन थ्रिलर ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन दे रहे हैं Sandeep Reddy Vanga, जिसके लीड रोल में आपको अल्लू अर्जुन दिखाई देने वाले हैं। और इसके अंदर आपको अल्लू अर्जुन एक रावड़ी का रोल निभाते हुए नजर आने वाले हैं। हालांकि पुष्पा के अंदर वो रावड़ी है और गैंगस्टर भी हैं, लेकिन इस फिल्म का कॉन्सेप्ट कहानी काफी अलग होने वाली है। इस फिल्म की स्क्रिप्ट काफी बेहतरीन लिखी गई है और इस फिल्म का हाल फिलहाल में ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी कर दिया गया है। इस फिल्म को जो प्रोड्यूस करेंगे भूषण कुमार और Sandeep Reddy Vanga के भैया ही कर रहे हैं, यानी कि ये फिल्म भी टी सीरीज के बैनर तले बनाई जा रही है, जिस फिल्म को पैन इंडिया या पैन वर्ल्ड ही रिलीज किया जाएगा, जो आपको भाई साहब फ्लोर पर आती हुई नजर आने वाली है 2024 में।
और 2025 में इस फिल्म को रिलीज किया जाएगा। दोस्तों बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली एक untitled romantic action drama film, जिस फिल्म को डायरेक्शन Sandeep Reddy Vanga ही देंगे, जिसके लीड रोल में आपको महेश बाबू नजर आएंगे। और आपको बता दूं महेश बाबू के साथ पहले Sandeep Reddy Vanga जो फिल्म ला रहे थे वो ला रहे थे प्रभास की जो स्पिरिट है ना वो महेश बाबू के साथ ही लाने वाले थे, लेकिन महेश बाबू के पास नहीं था टाइम, क्योंकि फिल्में हैं उनके पास और भी, जिस वजह से उस फिल्म को उन्होंने मना कर दिया। लेकिन हाँ, Sandeep Reddy Vanga ने कहा था कि कोई बात नहीं, अगर इस फिल्म के लिए टाइम नहीं है तो मैं आपके लिए नेक्स्ट स्क्रिप्ट लिखूंगा और मैं आपके साथ काम करना चाहता हूं, क्योंकि भाई जो आपका एक्शन है, जो आपका एटीट्यूड है, वो मुझे काफी ज्यादा निखारना है और दुनिया को दिखाना है। तो Sandeep Reddy Vanga के साथ महेश बाबू की ये फिल्म इन फ्यूचर हमें देखने को मिलेगी, जिसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट 2024 में होगा। तो ये फिल्म आप समझ सकते हो 2025 के बाद ही आएगी। वहीं बात करने वाला हूं Sandeep Reddy Vanga की एक और जबरदस्त फिल्म जो होने वाली kabirsingh2, जो कि रोमांटिक एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली। Sandeep Reddy Vanga इसे डायरेक्शन देंगे, जैसे कि वो पहले पार्ट यानी कि अर्जुन रेड्डी और उसी का रीमेक यानी कबीर सिंह को बना चुके हैं, जो कि दोनों फिल्में ही भाई साहब मेरे हिसाब से सुपरहिट ब्लॉकबस्टर रह चुकी हैं और दोनों के अंदर भाई साहब एक्टरों ने जो परफॉर्मेंस दी है वो तो लाजवाब थी, लेकिन फिल्म का कॉन्सेप्ट हर किसी को काफी ज्यादा पसंद आया था। तो आपको बता दें इस फिल्म के जो प्रोड्यूसर है वो भूषण कुमार है, जिन्होंने कहा है कि भाई हम kabirsingh2 जरूर लाएंगे, क्योंकि भाई वो भूषण कुमार ऐसे प्रोड्यूसर हैं जिस भी फिल्म में उन्हें बेनिफिट उसका पार्ट 2 जरूर लाते हैं। अगर आपको यकीन नहीं है तो भूल भुलैया 2 देख लो, भूल भुलैया 3 भी अनाउंस हो चुकी है, प्यार का पंचनामा 2 1 हो चुकी है, जी हाँ दोस्तों आस्की 1 2 भी कर चुके हैं। तो इसी तरीके से भूषण कुमार ने इसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट तो कर दिया है, लेकिन उन्होंने कहा है कि Sandeep Reddy Vanga अभी अपकमिंग प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, जैसे वो अपकमिंग प्रोजेक्ट को पूरी तरीके से फिनिश करते हैं तो इसकी स्क्रिप्टिंग पर काम किया जाएगा और ये फिल्म हमें इन फ्यूचर ही देखने को मिलेगी, जो कि 2025 के बाद ही आ पाएगी। तो इनमें से कौन सी फिल्म का आपको बेसब्री से इंतजार कमेंट में जरूर बताएगा। मुझे जो सबसे ज्यादा इंतजार है animal spirit 82 और कबीर 2 का है। आपको किसका लिख दो कमेंट में। मैं मिलता हूं नेक्स्ट नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक कि बाय बाय यार।